स्वागत है दोस्तों आप सभी का kirtiman future classes में। दोस्तों इस वीडियो में त्रिकोणमिति से बार बार परीक्षाओं में पूछे जाने वाले मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे, तो बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, यदि tan two theta into tan four theta is equal to एक तो tan three theta का मान क्या होगा। देखिए दोस्तों आसान तरीके से सॉल्व करेंगे। क्या दिया गया है, tan two theta into tan four theta is equal to एक दिया गया है और इसका मान पूछा जा रहा है। देखिए दोस्तों आसानी से सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, tan two theta is equal to, यहाँ देखिए tan four theta का गुणा है, इस तरफ आएगा तो भाग हो जाएगा, यानी एक बटे tan four theta हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसको हम क्या लिख सकते हैं, देखिए tan two theta is equal to क्या हो जाएगा, वन अपान टेन थीटा क्या होता है, काट थीटा होता है, तो यहाँ से काट फोर थीटा हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, देखिए यहाँ से tan two theta is equal to, देखिए काट थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, यानी काट फोर थीटा को क्या लिख सकते हैं, tan नब्बे अंश minus theta is equal to क्या होता है, काट थीटा। तो tan नब्बे अंश माइनस फोर थीटा किसके बराबर हो जाएगा, तो काट थीटा के बराबर हो जाएगा। यहाँ से tan से tan cancel हो जाएगा, तो two theta is equal to क्या मिलेगा, नब्बे अंश माइनस फोर थीटा। ठीक है दोस्तों, इसको इस तरफ ले आएंगे तो two theta plus four theta क्या हो जाएगा, six theta is equal to nineteen degree, यानी नब्बे अंश। यहाँ से हम थीटा का मान निकालेंगे तो दोस्तों नब्बे अंश बटे कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। नब्बे अंश में छः से भाग करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, पंद्रह अंश मिलेगा। तो दोस्तों थीटा का क्या मान निकल कर आया, थीटा का मान निकल कर आया पंद्रह अंश। ठीक है, इसका मान पूछा गया है, मान किसका पूछा गया है, तो tan three theta का मान पूछा गया है। दोस्तों हम थीटा की जगह पर रख देंगे पंद्रह अंश। ठीक है, तो देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ से tan three पहले से है, ठीक है, गुणे थीटा की जगह पर हम पंद्रह अंश रखेंगे। देखिए दोस्तों क्या हो जाएगा, tan पैंतालीस अंश हो जाएगा। ठीक है, तीन में पंद्रह अंश का गुणा करेंगे तो tan पैंतालीस अंश हो जाएगा, और tan पैंतालीस अंश का मान क्या होता है, तो tan पैंतालीस अंश का मान एक होता है। यानी दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या आएगा, एक आएगा। ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से समझ गए होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यदि sine theta plus cos theta बराबर सात बटे पाँच हो तो sine theta into cos theta का मान क्या होगा। देखिए दोस्तों बिल्कुल आसान तरीके से सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन क्या दिया गया है, sine theta plus cos theta is equal to दिया गया है सात बटे पाँच और हमसे इसका मान पूछा जा रहा है। तो दोस्तों इसका मान निकालने के लिए हम क्या करेंगे, दोनों पक्षों का स्क्वायर कर देंगे। ठीक है, दोनों पक्षों का क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे। क्यों स्क्वायर करेंगे, क्योंकि A square plus B square plus two A B होगा, टू ए बी जब होगा तो cos theta into sine theta भी आएगा, तो वहाँ से हम इसका मान निकाल लेंगे। ठीक है, स्क्वायर करेंगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा हो गया प्लस कास स्क्वायर थीटा हो जाएगा plus two sine theta into cos theta हो जाएगा इज इक्वल टू सात बटे पाँच का स्क्वायर करेंगे तो दोस्तों कितना हो जाएगा, सात सता उनचास बटे पचपन पच्चीस हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ से देखिए sine square theta plus cos square theta का मान कितना होता है, तो एक होता है। ठीक है, प्लस दोस्तों यहाँ से two sine theta into cos theta is equal to क्या हो जाएगा, तो उनचास बटे पच्चीस हो जाएगा। ठीक है, यहाँ से दोस्तों हम two sine theta into cos theta is equal to क्या लिखेंगे, उनचास बटे पच्चीस माइनस एक। ठीक है, यहाँ प्लस में है तो इस तरफ आएगा माइनस में हो जाएगा। इसको हम सॉल्व कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा, उनचास माइनस पच्चीस करना पच्चीस। ठीक है, उनचास माइनस पच्चीस बटे पच्चीस हो जाएगा। ठीक है, इसको हम सॉल्व कर लेते हैं तो two sine theta into cos theta is equal to क्या आएगा, उनचास में से हम पच्चीस को घटाएंगे तो दोस्तों हमको क्या मिलेगा, चार हो जाएगा और दो मिलेगा, यानी चौबीस बटे पच्चीस हो जाएगा। ठीक है, चौबीस बटे पच्चीस हो जाएगा। यहाँ से हम मान निकालेंगे sine theta into cos theta का। ठीक है, sine theta into cos theta is equal to क्या हो जाएगा, देखिए दो से काटेंगे बारह बार में। ठीक है, यानी दोस्तों यहाँ से क्या हो जाएगा, बारह बटे पच्चीस हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, बारह बटे पच्चीस, बारह बटे पच्चीस, यही दोस्तों क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी दोस्तों साइन थीटा गुणे कॉस थीटा का मान क्या निकल कर आएगा, तो इसका मान निकल कर आएगा बारह बटे पच्चीस, और यही क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। यानी ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप बिल्कुल आसानी से समझ गए होंगे। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यदि sine theta plus cos theta बटे sine theta minus cos theta बराबर सात हो तो टाइन थीटा किसके बराबर होगा। देखिए दोस्तों बिल्कुल आसान तरीके से सॉल्व करेंगे। ठीक है, क्वेश्चन क्या दिया गया है, sine theta plus cos theta बटे Sine theta minus cos theta is equal to सात दिया गया, ठीक है। इसके नीचे हम एक मान लेंगे और तिर्यक गुणा करेंगे तो दोस्तों क्या मिलेगा, ठीक है, sine theta plus cos theta is equal to, इधर गुणा करेंगे तो सेवन साइन थीटा हो जाएगा माइनस सेवन कॉस थीटा हो जाएगा, ठीक है। इसको हम इस तरफ ले आएंगे तो एक कॉस थीटा यहाँ पर है, सात कॉस थीटा यहाँ पर है, तो आठ कॉस थीटा हो जाएगा is equal to sine theta को इस तरफ ले जाएंगे तो सिक्स साइन थीटा हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ से हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए हमसे मान किसका पूछा गया है, टाइन थीटा का मान पूछा गया है, तो दोस्तों यहाँ से क्या हो जाएगा, six sine theta is equal to eight कॉस थीटा हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से दोस्तों हम यहाँ कास क्या है, गुणे में है, इस तरफ आएगा तो भाग में हो जाएगा, यहाँ छः गुणे में है, इस तरफ आएगा तो भाग में हो जाएगा। यानी दोस्तों sine theta upon cos theta is equal to क्या हो जाएगा, तो आठ बटे छः हो जाएगा। दो से काटेंगे, दो तिहाई छः, दो चौका आठ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ से हमें क्या मिलेगा, sine theta upon cos theta क्या होता है, tan थीटा होता है, ठीक है। आपको फार्मूला याद होना चाहिए जिससे आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ से क्या हो जाएगा, चार बटे तीन, ठीक है, चार बटे तीन, यानी tan थीटा का मान क्या निकल कर आएगा, तो tan थीटा का मान चार बटे तीन निकल कर आएगा और यही दोस्तों क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप बिल्कुल आसानी से समझ गए होंगे, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यदि cos square theta minus sine square theta is equal to एक बटे तीन हो तो cos power four theta minus sine power four theta plus एक का मान क्या होगा। देखिए दोस्तों बिल्कुल आसान तरीके से सॉल्व करेंगे, ठीक है। क्या दिया गया है, cos square theta minus sine square theta is equal to एक बटे तीन दिया गया है और इसका मान पूछा जा रहा है। देखिए दोस्तों इसको हम सरल कर सकते हैं, ठीक है। इसको हम सरल करेंगे तो क्या आएगा, देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, cos four theta minus sine power four theta plus one है, ठीक है। इसको हम वर्गांतर वाले फार्मूले से तोड़ेंगे तो दोस्तों क्या मिलेगा, cos square theta plus sine square theta, ठीक है, एक कोष्टक में, और दूसरे कोष्टक में क्या मिलेगा, तो दूसरे कोष्टक में cos square theta minus sine square theta, ठीक है, अगले कोष्टक में प्लस का एक हो गया। देखिए दोस्तों cos square theta plus sine square theta का मान क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, ठीक है। तो एक हो गया गुणे, देखिए दोस्तों cos square theta minus sine square theta का मान क्या दिया गया है, एक बटे तीन दिया गया है, तो हम यहाँ एक बटे तीन लिख देंगे, प्लस का एक है तो प्लस एक लिख देंगे, ठीक है। इसको हम सॉल्व कर लेते हैं तो एक गुणे एक बटे तीन क्या होगा, एक बटे तीन हो जाएगा, एक बटे तीन में एक को जोड़ेंगे तो तीन इक्कनम तीन एक चार बटे तीन हो जाएगा, ठीक है। यानी दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या आएगा, चार बटे तीन आएगा, यानी option number option number C इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप बिल्कुल आसानी से समझ गए होंगे दोस्तों। इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन लिए गए हैं सभी क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो कंप्लीट वीडियो को जरूर देखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, साइन स्क्वायर पच्चीस अंश प्लस साइन स्क्वायर पैंसठ अंश का मान किसके बराबर होगा, ठीक है। देखिए दोस्तों आसानी से सॉल्व करेंगे, ठीक है। क्या दिया गया है क्वेश्चन, साइन स्क्वायर पच्चीस अंश प्लस साइन स्क्वायर पैंसठ अंश, ठीक है दोस्तों। देखिए हम इसको चेंज कर सकते हैं, ठीक है। कैसे चेंज करेंगे, देखिए साइन स्क्वायर पच्चीस अंश हो गया प्लस इसको हम क्या लिख सकते हैं, तो दोस्तों इसको हम लिख सकते हैं साइन स्क्वायर नब्बे अंश माइनस पच्चीस अंश लिख सकते हैं, ठीक है। साइन स्क्वायर नब्बे अंश माइनस पच्चीस अंश लिख सकते हैं, ठीक है। साइन नब्बे अंश minus theta is equal to क्या होता है दोस्तों, तो साइन नब्बे अंश minus theta is equal to cos theta हो जाएगा, ठीक है। अगर आप नब्बे में से पच्चीस घटाएंगे तो हमको यहाँ पैंसठ ही मिलेगा, ठीक है। यानी दोस्तों साइन नब्बे अंश माइनस थीटा क्या हो जाएगा, तो कॉस थीटा हो जाएगा, ठीक है। यहाँ हमें क्या मिला हुआ है, तो साइन स्क्वायर पच्चीस अंश प्लस यहाँ से साइन नब्बे अंश माइनस थीटा कॉस थीटा हो जाएगा, यहाँ स्क्वायर लगा हुआ है तो कॉस स्क्वायर पच्चीस अंश हो जाएगा। थीटा की जगह पर क्या है, पच्चीस अंश है। देखिए दोस्तों साइन स्क्वायर पच्चीस अंश प्लस कास स्क्वायर पच्चीस अंश का मान क्या हो जाएगा, तो इसका मान एक हो जाएगा। कैसे हो जाएगा, आपको फार्मूला याद होगा, sine square theta plus cos square theta is equal to एक होता है। देखिए यहाँ थीटा की जगह पर क्या है, पच्चीस अंश, और यहाँ भी थीटा की जगह पर क्या है, पच्चीस अंश। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ से साइन स्क्वायर पच्चीस अंश प्लस कास स्क्वायर पच्चीस अंश का मान क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, और यही दोस्तों क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यानी ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। आशा करते हैं आप बिल्कुल आसानी से समझ गए होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यदि tan theta minus cot theta बराबर जीरो, कंडीशन दिया गया है कि थीटा का मान जीरो और नब्बे अंश के बीच में होना चाहिए हो तो sine theta minus cos theta का मान क्या होगा। ठीक है दोस्तों, देखिए आसानी से सॉल्व करेंगे। क्या दिया गया है, tan theta minus cot theta is equal to zero दिया गया है। देखिए दोस्तों यहाँ से हम अगर थीटा का मान निकाल लें और इसमें रख दें तो इसका मान आसानी से निकल जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ से क्या हो जाएगा, tan theta is equal to, यहाँ माइनस में है इस तरफ जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, यानी कॉट थीटा हो गया, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ से tan थीटा हो गया, कॉट थीटा को हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, tan नब्बे अंश माइनस थीटा लिख सकते हैं, ठीक है। tan नब्बे अंश माइनस थीटा क्या होता है, तो कॉट थीटा होता है, इसी के बराबर हो जाएगा। यहाँ से tan से tan कैंसिल होगा तो थीटा इज इक्वल टू क्या मिलेगा दोस्तों, नब्बे अंश माइनस थीटा मिलेगा। थीटा यहाँ माइनस में है, इस तरफ आएगा तो प्लस में हो जाएगा, यानी टू थीटा, ठीक है, थीटा प्लस थीटा यानी two theta is equal to नब्बे अंश हो जाएगा। यहाँ से थीटा का मान निकालेंगे, दो से काटेंगे इसको पैंतालीस बार में, यानी दोस्तों थीटा का मान क्या निकल कर आएगा, तो पैंतालीस अंश निकल कर आएगा, ठीक है। मान इसका पूछा गया है तो यहाँ हम रख देंगे, तो साइन थीटा की जगह पर पैंतालीस अंश रखेंगे, माइनस कॉस पैंतालीस अंश हो गया, ठीक है दोस्तों। देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, साइन पैंतालीस अंश का मान क्या होता है, तो वन अपान रूट टू होता है, ठीक है। माइनस कॉस पैंतालीस अंश का मान क्या होता है, तो वन अपान रूट टू होता है, ठीक है दोस्तों। यही क्या होता है, देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, one upon root two minus one upon root two cancel हो जाएगा, तो क्या मिलेगा दोस्तों, हमको जीरो मिलेगा, यानी इसका मान क्या आएगा, तो इसका मान जीरो आएगा, और यही क्या होगा, राइट आंसर होगा, यानी ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप बिल्कुल आसानी से समझ गए होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यदि सेक चार थीटा माइनस पचास अंश बराबर कॉसेक पचास अंश माइनस थीटा हो तो थीटा का मान जीरो और नब्बे अंश के बीच में होना चाहिए, तो थीटा का मान क्या होगा। देखिए आसान तरीके से सॉल्व करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन क्या दिया गया है, सेक फोर थीटा, ठीक है, फोर थीटा माइनस पचास अंश बराबर कॉसेक पचास अंश माइनस थीटा, ठीक है दोस्तों। देखिए यहाँ से हमें थीटा का मान निकालना है, थीटा का मान जीरो और नब्बे अंश के बीच होना चाहिए। देखिए दोस्तों हम सेक को क्या लिख सकते हैं, तो सेक को लिख सकते हैं कॉसेक नब्बे अंश माइनस थीटा, ठीक है। कॉसेक नब्बे अंश minus theta is equal to क्या हो जाएगा, सेक थीटा हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से थीटा की जगह पर क्या हो जाएगा, फोर थीटा, ठीक है, फोर थीटा माइनस पचास अंश हो गया, ठीक है, is equal to cosec cosec पचास अंश माइनस थीटा हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ से देखिए कॉसेक से कॉसेक कैंसिल हो जाएगा, क्या मिलेगा, नब्बे अंश माइनस माइनस का अंदर गुणा कर देते हैं तो फोर थीटा, ठीक है, माइनस का गुणा माइनस में करेंगे तो प्लस हो जाएगा, पचास अंश हो गया, इज इक्वल टू यहाँ से पचास अंश माइनस थीटा हो जाएगा, ठीक है। देखिए पचास अंश से पचास अंश कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से देखिए फोर थीटा यहाँ माइनस में है, इस तरफ जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, यानी दोस्तों minus theta plus four theta is equal to किसके हो जाएगा, नब्बे अंश के बराबर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ से देखिए फोर थीटा में से थीटा को घटाएंगे तो three theta is equal to नब्बे अंश हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से तीन से काटेंगे तीस बार में, यानी दोस्तों थीटा का मान क्या निकल कर आएगा, तो थीटा का मान तीस अंश निकल कर आएगा, ठीक है। और यही दोस्तों क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दोस्तों थीटा का मान जीरो और नब्बे अंश के बीच है, ठीक है, यानी थीटा का मान क्या हो जाएगा, तीस अंश हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप बिल्कुल सिंपल तरीके से समझ गए होंगे, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यदि sec square theta plus tan square theta is equal to seven तो थीटा का मान जब, ठीक है, थीटा का मान जीरो अंश के बराबर हो सकता है या नब्बे अंश के बराबर हो सकता है या कम हो सकता है, इसी के बीच में थीटा का मान होना चाहिए। थीटा का मान हमसे पूछा गया है। देखिए दोस्तों क्या दिया गया है, sec square theta plus tan square theta is equal to seven दिया गया। हमको थीटा का मान चाहिए तो हम इनको चेंज करते हैं, ठीक है। देखिए चेंज कैसे करेंगे, देखिए सेक स्क्वायर थीटा है प्लस, यहाँ देखिए अगर one plus tan square theta कर देंगे तो दोस्तों सेक स्क्वायर थीटा के रूप में बदल जाएगा, ठीक है। यहाँ हम एक जोड़ रहे हैं तो इस तरफ भी हमको क्या करना पड़ेगा, एक जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। तो सात प्लस एक हो जाएगा। यहाँ हम एक जोड़ रहे हैं तो इस तरफ भी हमको एक जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। यानी दोस्तों यहाँ से क्या हो जाएगा, sec square theta plus one plus tan square theta क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर थीटा हो जाएगा, ठीक है। Sec square theta is equal to सात में एक को जोड़ेंगे तो आठ हो जाएगा, ठीक है। Sec square theta plus sec square theta क्या हो जाएगा, टू सेक स्क्वायर थीटा हो जाएगा, इज इक्वल टू आठ हो गया, ठीक है। दो से काटेंगे इसको चार बार में, ठीक। यहाँ से देखिए दोस्तों क्या आएगा, Sec square theta is equal to चार हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से हम सेक थीटा का मान निकालेंगे, यहाँ स्क्वायर है तो इस तरफ अंडर रूट लग जाएगा, यानी अंडर रूट का चार हो जाएगा, ठीक है। और sec theta is equal to क्या निकल कर आएगा, तो चार का वर्गमूल निकालेंगे तो दो निकल कर आएगा। और सेक किसका मान दो होता है, सेक कितने अंश का मान दो होता है, तो दोस्तों सेक कितने अंश का मान दो होता है, तो दोस्तों सेक साठ अंश का मान दो होता है, ठीक है। तो यहाँ से दोस्तों क्या आएगा, sec theta is equal to दो किसका मान होता है, तो सेक साठ अंश का मान होता है, ठीक है। यहाँ से सेक से सेक कैंसिल हो जाएगा तो थीटा का मान क्या मिलेगा हमें, साठ अंश मिलेगा। और दोस्तों यही क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यानी थीटा का मान साठ अंश आया है, नब्बे और जीरो अंश के बीच में है, यानी ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सभी क्वेश्चनों को एकदम आसानी से समझ गए होंगे। अगर समझ में आया हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी प्रकार और भी वीडियो आने के लिए, ठीक है। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।